फटाक 30 सेकंड में खबर डाउनलोड कीजिए Tak App.
अनोखी और हैरान कर देने वाली खबरों के इस वीडियो में हम आपको दिखाने जा रहे हैं कहां बिना दुल्हन लौट रही थी बारात, लेकिन पुलिस ने किया ऐसा काम कि बन गई जोड़ी। कौन शख्स 129 बच्चों का बन चुका है बाप और मंगल ग्रह से नासा के यान ने क्या गुड न्यूज भेजी। शुरुआत करते हैं यूपी के महोबा से आई एक अनोखी खबर के साथ। यूपी के महोबा जिले में पुलिस का मानवीय चेहरा देखने को मिला है। पुलिस ने आखिरी मौके पर पहुंचकर टूट रही शादी को फिर से जोड़ दिया। दरअसल दुल्हन के बिना लौट रही बारात को पुलिस ने रोककर दूल्हे को मनाया और टूटी हुई जोड़ी को मिलवा दिया। ये घटना पूरे इलाके में चर्चा का विषय बनी हुई है। अब लोग बोल रहे हैं रब ने बना दी जोड़ी। दरअसल यहाँ के बघौरा गांव में शादी की रस्में हो रही थी, लेकिन शादी में खाना खाने को लेकर बाराती और लड़की पक्ष में कुछ विवाद हो गया। दोनों पक्षों के बीच विवाद इतना बढ़ गया कि बारात बिना बहू को विदा किए रस्मों को अधूरा छोड़कर मौके से चली गई। इस घटना की सूचना जैसे ही अजनगर थाना प्रभारी लाखन सिंह को मिली, वो फौरन बारात के पीछे निकल गए और देवरी बांध में बारात को रोककर वापस गांव ले आए। फिर दोनों ही पक्षों को बैठकर अच्छी तरह से समझाया और रिश्ते को टूटने से बचा लिया। दूसरी हैरान कर देने वाली खबर एक ऐसे शख्स की है जो 129 बच्चे पैदा करने का दावा कर रहा है। ये एक रिटायर्ड टीचर है, उम्र 66 साल है। दावा है कि अब तक स्पर्म डोनेट कर 129 बच्चों के जैविक पिता बन चुके हैं। उनके 9 और बच्चे पैदा होने वाले हैं जो अभी गर्भ में हैं। इस रिटायर्ड टीचर का नाम है क्लाइविस जोन्स और ये ब्रिटेन के चैडिसडेन डर्बी में रहते हैं। मूलतः बर्टन के रहने वाले हैं। उन्होंने 58 साल की उम्र में स्पर्म डोनेट करना शुरू किया था। यहाँ गौर करने वाली बात यह है कि अपना स्पर्म फ्री में डोनेट करते हैं। रिपोर्ट के मुताबिक जोन्स की इस हरकत पर हेल्थ एक्सपर्ट ने उन्हें चेतावनी दी है, क्योंकि उन्होंने लाइसेंस क्लिनिक में जाकर ऐसा नहीं किया है। क्लाइविस जोन्स कहते हैं कि उन्होंने अपना स्पर्म डोनेशन फेसबुक के जरिए से किया। इससे कई परिवारों की जिंदगी में खुशी लौटी है। तीसरी खबर मंगल ग्रह से जुड़ी हुई है। अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा के यान ने मंगल ग्रह पर पानी होने का सबूत भेजा है। इसके बाद कैलिफोर्निया इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी के वैज्ञानिकों ने इसकी जांच पड़ताल की तो पता चला कि 200 करोड़ साल पहले मंगल की सतह पर पानी बहता था, क्योंकि वहां पर पानी की वजह से बहकर आए सॉल्ट मिनरल्स मिले हैं, जिनके निशान मंगल की सतह पर सफेद रंग की लकीरों के रूप में देखे जा सकते हैं। करोड़ों साल पहले मंगल ग्रह पर नदियों और तालाबों का अथाह भंडार हुआ करता था।
ऐसा माना जाता है कि यहाँ पर सूक्ष्म जीवन भी रहा होगा। जैसे जैसे ग्रह का वायुमंडल पतला होता गया, पानी भाप बनकर उड़ गया, सिर्फ जमा हुआ रेगिस्तानी इलाका बच गया। News Tak ब्यूरो।